y is equal to x cube अब हमें क्या निकलना है? dy by dx मतलब rate of change of y with respect to x when the change in x is very very small तो पहले x की जाएके हम नया number बनाएंगे x को x plus del x उससे y हो जाएगा y plus del y देखो समझ में आ रहा है? यहां देखो अब सब्ट्राक्शन अभी बोर्ट पर देखते जाओ, लिखना नहीं है अभी अब देखो तो मैं कर क्या रहा हूँ? अब यह तो कर दिया पर मुझे del y में इंट्रेस नहीं है, मुझे del y upon del x में इंट्रेस से तो डिवाइड करो अब रुख जाओ, अब सबसे इंपॉर्टन चीज़ आ रही है इसका मतब del x is nearly equal to what? 0, सबसे पहले मुझे बताओ this will be neglected, del x छोटा तो उसका square भी छोटा, कैसे? और इस और क्यों? 0.1 का square कितना होता है? 0.01, बड़ा होगा कि छोटा हो गया? छोटा हो गया पक्का? पॉइंट बन का square करोगा तो 0.01 हो गया, छोटा हो गया कि बड़ा हो गया? पक्का? मुझे तो लगता है 0.01, बड़ा है 0.1 से? कि छोटा है? छोटा, निगलेक्ट यह बताओ, del x is nearly equal to what? 0. तो किसी नंबर को गर 0 से multiply करोगे तो वो नंबर भी क्या हो जाएगा? 0. तो यह पार्ट भी निगलेक्ट होगा और यह पार्ट भी निगलेक्ट होगा, रह जाएगा के वल यह? अभी रुको मैं अब थोड़ा और समझाओंगा, रुक जाओ, यह मुझे वैल्यू बताओ जब x की वैल्यू टू है, इसकी मुझे वैल्यू बताओ जब x की वैल्यू टू है, तो 12 आईगी? 12 आईगी? इसकी वैल्यू बताओ, जब x की वैल्यू टू है, तो किती आईगी? 12 इसका मत्तब यह है कि जब x2 होता है, थोड़ा सा x को बदलेंगे, थोड़ा सा x को बदलेंगे, तो y थोड़ा सा बदलेगा, तो वो जो थोड़ा सा y बदला, अपन थोड़ा सा x बदला, उसका रेश तो जो य बदला अपॉन जो आपने x को change किया उसका ratio किता रहा होगा 3 अच्छा इसकी वाल्यू बता हो जब x की वाल्यू 3 है 9, 9, 27 इसका मतलब भी है कि जब x की वाल्यू 3 है उसको थोड़ा सा बदलने पर y थोड़ा सा बदलता है तो वो जो y थो उड़ा सा बदला अपन जो x को आपने बदला वो रिश्यो किता रहोगा? 27 So this is an equation which is giving you rate of change of y with respect to rate of change of x called what equation? differential equation maths में इसको बोलते हैं derivative of y with respect to x फिसिस्क में बोलूंगा rate of change of y with respect to x लिखो फिर एक और सावाल बोलूंगा बोलूंगा झाल सेर बोलूंगा बोलूंगा शो बोलूंगा यERO 2